Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, राजस्थान के लोक देवताओं में हमने पंच पीरों के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ लिया था, जिसमें हमने रामदेव जी, गोगा जी, पाबू जी, हड़बू जी, मेहा जी, मांगलिया, जो पंच पीरों में हम इनको देखते हैं, इनके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ चुके हैं। तो चलिए उसके बाद हम पढ़ते हैं तेजा जी के बारे में। तेजा जी जिनका जन्म नागौर के खड़नाल गांव में माघ शुक्ल चतुर्दशी को होता है। तो जन्म जो है इनका कहाँ होता है? इनका जन्म नागौर के खड़नाल गांव में होता है। इनकी माता का नाम राम कुंवरी था और इनके पिता का नाम ताहड़ जी था। ठीक है, अब देखिए इनके जो माता पिता थे इन्होंने इनका विवाह जो है वह तेजा जी का बचपन में ही कर दिया था, लेकिन इसकी खबर इन्हें नहीं थी। और वो क्यों नहीं थी? क्योंकि जिससे इनका विवाह हुआ था पेमल दे के साथ, तो उनके मामा और तेजाजी के पिता के बीच में कुछ कहा सुनी जो है वह हो गई थी और इस कहा सुनी में तलवारें तक चल गई थी, जिसकी वजह से पेमल दे के जो मामा हैं उनकी मौत हो गई थी। तो इस वजह से इस चीज को नहीं बताया गया तेजाजी को कि उनका विवाह जो है वह हो चुका है। लेकिन जब तेजाजी बड़े हो जाते हैं तो इनकी भाभी जो है तानों के रूप में इनको एक बार ये कह देती हैं बात, तो इन तानों से परेशान होकर वो अपनी पत्नी को लेने के लिए अपनी घोड़ी के ऊपर बैठकर और ससुराल की तरफ चले जाते हैं। तो स्टोरी जो है वो मैं आपको अभी बता देती हूँ, जिससे कि पूरे नोट्स में जो भी लिखा हुआ है वो सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये जाते हैं ससुराल की तरफ रवाना हो जाते हैं। तो क्या होता है कि वहां पर इनको रास्ते में एक मिलता है सांप। तो सांप जो है इनको डसने के लिए जैसे ही आगे बढ़ता है तो ये सांप से ये कहते हैं कि भाई मुझे डस लेना, लेकिन मैं जब वापस आ जाऊं अपनी ससुराल में अपनी पत्नी पेमल दे को लेने जा रहा हूं। तो सांप को ये वचन दे देते हैं कि मैं वापस जब आऊंगा तो मुझे आप डस लेना। तो वहां से वो चले जाते हैं। तो ये बात जो है ये अपनी ससुराल में जाकर बताते हैं, जिससे ससुराल पक्ष वाले जो हैं इनसे नाराज हो जाते हैं कि ये कैसी अज्ञानता वाली बातें जो है ये कह रहा है कि सांप से ये वचन देकर आया है। तो ये चीज से वो परेशान हो जाते हैं ससुराल वाले और पेमल दे से नहीं मिलने देते हैं। तो पेमल दे से इनको किसने मिलवाया था? उनकी दोस्त थी लाछा गुजरी, ठीक है। तो उसी रात जो है वो लाछा गुजरी की जो गायें थी उनको यहाँ के जो मेर थे, मेर लोग जो हैं वो चुरा कर ले जाते हैं। तो लाछा गुजरी जो होती है वह तेजा जी से रिक्वेस्ट करती है कि मेरी गायों को आप जो है वो छुड़ा कर ले आए। तो उनसे वो कह देते हैं कि हाँ मैं ही लेकर आ जाऊंगा। तो ये चल देते हैं गायों को छुड़ाने के लिए। तो वहां पर गायों को छुड़ाते वक्त काफी संघर्ष होता है, लड़ाई होती है, तो जिसमें तेजाजी बहुत बुरी तरह से घायल हो जाते हैं। हालांकि गायों को तो ये मुक्त करा लाते हैं। तो जब ये वापस अपना काम करके और जा रहे होते हैं घायल अवस्था में, तो रास्ते में इन्हें दोबारा से वही सर्प मिलता है जिसको ये पहले वचन देकर आए थे कि जब मैं वापस आऊं तो मुझे डस लेना, ठीक है। लेकिन वो सर्प जब देखता है कि तेजा जी जो हैं वो ऊपर से नीचे तक पूरे लहू लुहान हैं, तो कहाँ डसा जाए ऐसा वो सोचता है। तो तेजा जी झट से जो है वो अपनी जीभ जो है वो बाहर निकाल देते हैं वचन के अनुसार, और सर्प वहां उनको डस लेता है, ठीक है। तो जिस वजह से इनकी मृत्यु हो जाती है। तो ऐसे थे तेजा जी। तो तेजा जी और गोगा जी दोनों को ही नाग देवता के रूप में हम पूजते हैं। और तेजा जी जो हैं इनको घोड़े पर सवार एक योद्धा के रूप में दिखाया जाता है, जहां तस्वीरों में हम देखते हैं जहां पर इनकी जीभ पर एक सर्प जो है वो डस रहा होता है। और यदि कोई व्यक्ति जो है जिसको सर्प काट ले तो तेजा जी की जो तेजा जी की जो डोरी होती है वो यदि बांध दी जाती है तो उसे विष नहीं चढ़ता है, ऐसा लोग कहते हैं। तो चलिए अब हम नोट्स के द्वारा पढ़ते हैं। तेजा जी धोलिया गोत्र के जाट थे। इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखिएगा, आपको कहीं नहीं मिलेगी ये कि तेजा जी धोलिया गोत्र के जाट थे। इनकी पत्नी का नाम क्या था? पेमल दे, जो अजमेर के रामचंद्र जाट की पुत्री थी। इनकी घोड़ी का नाम था लीलण। इसी घोड़ी पर सवार होकर जो है ये अपने ससुराल गए थे। तेजा जी का पुजारी जो है वह है घुड़ला, ठीक है, याद रखिएगा जो इंपॉर्टेंट लाइन है वो यही है एग्जाम में पूछी जाने वाली कि इनकी घोड़ी का नाम क्या है, लीलण, और इनके पुजारी जो है वो है घुड़ला। लाछा गुजरी की गायों को मेर के मीणाओं से इन्होंने मुक्त कराया था। अब यहाँ पर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और वो क्या है, स्टोरी मैंने आपको बता दी है, ये भी बता दिया है कि किसकी गायों को छुड़ाया था तेजा जी ने, तो वो थी लाछा गुजरी। और लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था पाबू जी के बारे में कि पाबू जी ने देवल चारणी की गायों को छुड़ाया था, ठीक है। तो एग्जाम में इस तरीके का क्वेश्चन जो है वो बन सकता है, पूछा जा सकता है कि तेजा जी ने किसकी गायों को मुक्त कराया था। तो वहां पर देवल चारणी लिखा होगा, वहां पर लाछा गुजरी लिखा होगा। तो अब हो जाएंगे आप कंफ्यूज, क्योंकि दोनों स्टोरियां लगभग जो है वो एक जैसी लगती हैं। तो याद रखना है तेजा जी के संबंध में कि वहां पर उन्होंने लाछा गुजरी की गायों को छुड़ाया था, और वहीं पर पाबू जी के बारे में जब पूछा जाएगा तो वहां देवल चारणी की गायों को छुड़ाया था, ठीक है, दोनों ही याद रखिएगा। अजमेर के ब्यावर के पास स्थित सेंदरिया में सर्प ने उनको डसा था, ठीक है, सेंदरिया में डसा था। सुरसुरा किशनगढ़ अजमेर में इनकी मृत्यु हुई थी, ठीक है। कहीं कहीं पर आपको सीधा लिखा होगा कि इनको सर्प ने कहाँ डसा था, सुरसुरा नामक स्थान पर डसा था, और जो कहाँ है, किशनगढ़ अजमेर में है, जहां इनकी मृत्यु हुई थी। पर्वतसर नागौर में भाद्र शुक्ल दशमी को पशु मेला लगता है। पर्वतसर नागौर में किस लोक देवता का पशु मेला लगता है? तो वह है तेजा जी का। कब लगता है? भाद्र शुक्ल दशमी को लगता है। थान पर सर्प व कुत्ते काटे प्राणी का इलाज जो है होता है तेजा जी का धागा बांधने पर। इन्हें सांपों का देवता, मुक्तिदाता, धौलिया वीर, गायों का मुक्तिदाता, कृषि कार्यों का उपकारक, काला और बाला का देवता इत्यादि कहा जाता है। तो ये नाम भी आप लोग याद रखिएगा। तेजा जी की बहन डूंगरी माता की भी खरनाल में पूजा की जाती है, ठीक है, याद रखिएगा। तेजा जी की बहन डूंगरी माता जो है इनकी भी खरनाल में पूजा की जाती है। बासी दुगारी बूंदी में भी तेजा जी का तीर्थ स्थल है। भावता अजमेर में तेजा जी के मंदिर में सर्पदंश से पीड़ित व्यक्ति की गोमूत्र से निशुल्क चिकित्सा होती है। तो ये लाइन जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सांप से जो पीड़ित व्यक्ति होता है उसकी निशुल्क चिकित्सा कहाँ होती है? तो वह भावता अजमेर में तेजा जी के मंदिर में होती है। किसान हल चलाने से पूर्व तेजा जी का स्मरण करते हैं। तो जो किसान होते हैं वो अपनी खेती की खुशहाली के रूप में तेजा जी की पूजा करते हैं। और तेजा जी जो हैं वो राजस्थान में ही नहीं, मध्य प्रदेश, गुजरात, यहाँ के भी लोक देवता के रूप में पूजनीय हैं। नेक्स्ट देखिए देवनारायण जी। तो देवनारायण जी जो हैं ये एक पराक्रमी योद्धा भी रहे हैं, यानी शासक भी रहे हैं, और इन्होंने कई अत्याचारी शासक जो थे उनके विरुद्ध युद्ध किए, संघर्ष किए और अनेक सिद्धियां जो हैं वो इन्होंने प्राप्त की थी। देवनारायण जी जो हैं इनको विष्णु का अवतार मानते हैं, जैसे कि जो रामदेव जी हैं जिनको कृष्ण का अवतार मानते हैं, पाबू जी को लक्ष्मण जी का अवतार मानते हैं, और वहीं देवनारायण जी को हम किसका अवतार मानते हैं? विष्णु का अवतार मानते हैं। और इनके बारे में एक और लाइन जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि जितने भी लोक देवता हैं उनमें से सबसे बड़ी फड़ जो है देवनारायण जी की है और जो कि सबसे पुरानी भी है। ठीक है, जो कि कई बार एग्जाम में ये जो है प्रश्न आया है कि सबसे बड़ी फड़ जो है वो किस लोक देवता की है, तो वह है देवनारायण जी की। इनका जन्म 1243 में बगड़ावत गुर्जर परिवार में हुआ था। तो इनका जो जन्म है वह एक गुर्जर परिवार में हुआ था। इनकी माता का नाम गुर्जरी साड़ू या आपको कहीं सेड़ू भी देखने को मिलेगा, तो दोनों ही याद रखिएगा, साड़ू या सेड़ू इनकी माता का नाम। इनके पिता का नाम था महाराजा सवाई भोज गुर्जर। तो ये शासक थे। तो यहाँ पर एक भिनाई के शासक से जो है इनके पिता का युद्ध होता है, जिसमें इनके पिता के 23 भाई जो थे वो भी साथ में मारे गए थे इस संघर्ष में। और भिनाय शासक से इनकी रक्षा के लिए इनकी माता जो थी सेड़ू, इन्हें यहाँ से लेकर जो है अपने पीहर चली गई थी, जिससे कि इनकी रक्षा हो सके देवनारायण जी की। और 10 वर्ष की छोटी आयु में ही इन्होंने ये ठान लिया था कि मैं अपने पिता के हत्यारों का बदला लूंगा, और इसी वजह से ये राजस्थान की तरफ जो है ये वापस आ जाते हैं। इनकी माता जो है इनको लेकर मालवा चली गई थी, जहां उनका पीहर था, और मालवा से राजस्थान जो है वो इसीलिए आते हैं ताकि अपने पिता की मृत्यु का बदला ले सकें। इनकी पत्नी है पीपल देव। तो जब ये राजस्थान वापस आ रहे थे तो रास्ते में ही धार नरेश जो हैं जय सिंह, तो इन्होंने अपनी पुत्री पीपल दे से इनका विवाह जो है वह कर दिया था। इनके घोड़े का नाम है लीलागर और इन्हें विष्णु का अवतार माना जाता है। इनके बचपन का नाम था उदय सिंह। याद रखना है, इंपॉर्टेंट लाइन है, देवनारायण जी के बचपन का क्या नाम था? उदय सिंह। देवनारायण जी की फड़ जो है वो सबसे लंबी है और सबसे पुरानी है, और इनकी फण जो है जब वाची जाती है तो वह उसके लिए जंतर नामक वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। देवनारायण जी को ऊदल जी और ऊदल भगवान और औषधियों वाला देवता के नाम से भी जाना जाता है। तो इनको औषधियों का काफी ज्ञान था, इसीलिए इन्हें औषधियों वाला देवता भी कहा जाता है देवनारायण जी को। ठीक है, इन्हें आयुर्वेद का ज्ञाता भी कहते हैं।
देवनारायण जी जो हैं, इनकी ये एक ऐसे लोक देवता रहे हैं जिनकी फड़ पर भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ बानवे में पांच रुपए का डाक टिकट जो है वह जारी किया गया था। और मैंने आपको बताया भी कि गुर्जर जो भोपों द्वारा जंतर वाद्य यंत्र बजाते हुए इनकी फण वाची जाती है। इनकी प्रतिमा के स्थान पर बड़ी ईंटों की पूजा की जाती है, यानी कि वहां पर बड़ी जो ईंटें होती हैं उनकी पूजा होती है इनकी प्रतिमा के स्थान पर। मूल देवरा इनका यानी जो मूल मंदिर जो है वह आसीद भीलवाड़ा के पास में है और गोठा दड़ावत है इनका पूजा स्थल। या एग्जाम में इस तरीके का भी आ जाएगा कि आसीद भीलवाड़ा जो है इनका पूजा स्थल है। देवमाली ब्यावर में इन्होंने अपने प्राण त्यागे थे। याद रखना है, इन्होंने प्राण जो है वो अपने ब्यावर अजमेर में त्यागे थे। नेक्स्ट जो लोक देवता हैं वो हैं कल्लाजी राठौड़। तो चलिए कल्लाजी राठौड़ जिनको हम चार हाथ वाले योद्धा या चार हाथ वाले देवता जो हैं वह भी कहते हैं। राजस्थान को वीरों की जननी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर कल्लाजी राठौड़ जैसे जो हैं योद्धा पैदा हुए थे। ऐसा कहते हैं, आपने भी सुना होगा कि यहाँ पर राजस्थान में खून सस्ता है मगर पानी महंगा है। तो राजस्थान की इस भूमि में सैकड़ों वीर जो हैं वो पैदा हुए जिन्होंने अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए अपने प्राण जो है वो न्यौछावर किए थे। तो ऐसे ही वीर थे, ऐसे ही योद्धा रहे हैं कल्लाजी राठौड़। इनके बारे में तो ये भी कहा जाता है कि इन्होंने जब मुगलों की सेना से युद्ध किया था तो लाशों के ढेर बिछा दिए थे और उस समय जो है कल्लाजी राठौड़ जो है इन, इनका गला जो है वो कट गया था, अलग हो गया था। तो इनका जो धड़ था वो भी काफी टाइम तक शत्रु जो सेना थी उससे मुकाबला कर रहा था। ठीक है, तो चलिए अब इनके बारे में पढ़ते हैं, इनके जन्म के बारे में, इनके पिता के बारे में। इनका जन्म मारवाड़ के नागौर में शामियाना गांव में हुआ था और इनके पिता का नाम था आस सिंह। तो आस सिंह के बेटे थे कल्लाजी राठौड़। इनके गुरु का नाम क्या था? भैरवनाथ। कल्लाजी राठौड़ के गुरु का नाम था भैरवनाथ। और कल्लाजी जो हैं वो मीराबाई के भतीजे थे। इन्हें चार हाथों वाले देवता शेषनाग के अवतार के रूप में जाना जाता है। जिस तरीके से शेषनाग के कितने सारे जो हैं उनके फन होते हैं, उसी तरीके से इन्हें चार हाथों वाले देवता भी कहा जाता है।
चित्तौड़ के तीसरा जो साका हुआ था पंद्रह ईस्वी में, जब अकबर की सेना से मुकाबला हुआ था तो उसी में ये शहीद हुए थे। भैरव पोल पर इनकी छतरी जो है वो बनी हुई है कल्लाजी राठौड़ की, और इनकी मुख्य पीठ जो है वह चित्तौड़ में है, रनेला में। अब देखिए स्टोरी जो है वो मैं आपको बता देती हूँ, लेकिन आपके एग्जाम में केवल ये फैक्ट जो है वही पूछे जाएँगे कि कल्लाजी राठौड़ जो है इनकी छतरी कहाँ पर बनी हुई है, भैरव पोल पर, और इनकी जो प्रधान पीठ है, मुख्य पीठ जो है वह चित्तौड़ में रनेला में है। ठीक है, भूत पिशाच ग्रसित लोग, कुत्ता, सांप, गोयरा, रोगी पशु के काटे जाने का इलाज जो है इनकी पूजा करने से हो जाता है। ये औषधि के ज्ञाता थे, तो औषधि विज्ञान, योग, अस्त्र शस्त्र इसमें ये निपुण भी थे। तो इनके जो गुरु थे प्रसिद्ध योगी जो भैरवनाथ जी थे, इन्होंने इनसे जो है वो अस्त्र शस्त्र की दीक्षा ली थी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो है वो है मल्लीनाथ जी। तो मल्लीनाथ जी का जन्म जो है वह तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी में हुआ था। इनके पिता राव सलखा थे। इनकी माता का नाम था जीणा दे और इनकी पत्नी का नाम था रूपा दे। मल्लीनाथ जी के गुरु का नाम है उगमासी भाटी। तो इनकी जो पत्नी थी रूपा दे, इनकी प्रेरणा से ही ये उगमासी भाटी के शिष्य बने थे और योग साधना इन्होंने इनसे दीक्षा ली थी। ठीक है, इनका मंदिर तिलवाड़ा बाड़मेर में है। चैत्र कृष्ण एकादशी से पंद्रह दिन तक इनका पशु मेला लगता है मल्लीनाथ जी का तिलवाड़ा बाड़मेर में। मालानी क्षेत्र का नाम इन्हीं के नाम पर रखा गया। इन्होंने कूड़ा पंथ की स्थापना की। रक्षक के रूप में जाने जाते हैं मल्लीनाथ जी। और जो इनकी पत्नी थी रूपा दे, तो इनका जो मंदिर है वह तिलवाड़ा से कुछ दूर पर है, मालाजाल गाँव में। याद रखिएगा, तिलवाड़ा बाड़मेर में मल्लीनाथ जी का मंदिर है और तिलवाड़ा से ही कुछ दूरी पर मालाजाल गाँव है, जहाँ पर इनकी पत्नी रूपा दे का मंदिर है। नेक्स्ट जो लोक देवता हैं वो हैं तल्लीनाथ जी। तो तल्लीनाथ जी जिनका वास्तविक नाम था गंगदेव राठौड़ और इनके गुरु का नाम था जालंधर नाथ। वहीं इनके पिता का नाम है वीरमदेव, जो कि शेरगढ़ जोधपुर ठिकाने के शासक थे। ठीक है, जालोर के पांचोटा गाँव के निकट, जालोर के पांचोटा गाँव के निकट पंचमुखी पहाड़ी के बीच में घोड़े पर सवार जो है इनकी मूर्ति है। किसकी? तल्लीनाथ जी की। ठीक है, जिन्हें बाबा तूलीनाथ भी कहते हैं। तो इनकी मूर्ति जो है वह कहाँ है? पांचोटा गाँव में। जालोर के लोग ओरण के रूप में तल्लीनाथ जी की पूजा करते हैं। ये भी लाइन जो है वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो लोक देवता हैं वो हैं देव बाबा।
देव बाबा नगला जहाज़ भरतपुर में इनका मंदिर है। कुछ जो इम्पोर्टेंट लाइन है वो इन लोगों के बारे में आप याद रखेंगे। दो बार इनका मेला लगता है, एक चैत्र में लगता है, एक भादों में लगता है। तो चैत्र शुक्ल पंचमी को और भाद्रपद शुक्ल पंचमी को दो बार मेला जो है वो देव बाबा का लगता है। इन्हें पशु चिकित्सा का अच्छा ज्ञान था, ग्वालों के लोक देवता हैं, इनकी बहन एलादी थी और इनका वाहन है भैंसा। ठीक है, तो यहाँ पर दो लाइनें तो आपको याद ही रहनी चाहिए कि देव बाबा का मंदिर कहाँ है, भरतपुर में नगला जहाज़ में, और इनका वाहन जो है वह है भैंसा। नेक्स्ट है मामा देव, जिन्हें हम बरसात के देवता कहते हैं। इनके लिए भैंसे की कुर्बानी की जाती है। इनकी मूर्ति नहीं होती है, लकड़ी का तोरण होता है और इनका प्रमुख मंदिर है शालोदड़ा सीकर में। ठीक है, तो ये बस कुछ लाइनें हैं जो कि आप मामा देव के बारे में याद रखिएगा। अभी तक तो इनके बारे में यही पूछा गया है कि बरसात के देवता जो हैं वो कौन से लोक देवता हैं, तो वो हैं मामा देव। केसरिया कुंवर जी गोगा जी के बेटे, जिनका जन्म ददरेवा चूरू में हुआ था और इनका जो थान है वह खेजड़ी वृक्ष के नीचे है। ठीक है, गोगा जी के बेटे का क्या नाम है? केसरिया कुंवर जी, और इनका जन्म जो है वह ददरेवा चूरू में हुआ था। और गोगा जी के जो बेटे हैं केसरिया कुंवर जी, सफेद रंग का ध्वज जो है यहाँ फहराते हैं। इनका भोपा सर्पदंश का इलाज जो है वह करता है। अब देखिए कुछ लोक देवता जो हैं जिनके बारे में आपको केवल दो दो लाइनें जो है वो याद रखनी है। हालाँकि यहाँ से क्वेश्चन अभी नहीं आया है, लेकिन एग्जामिनर जो है उसका मूड पर डिपेंड करता है कि वो कुछ भी उठाकर दे सकता है, क्योंकि हमें राजस्थान के प्रमुख लोक देवता जो है वो सभी पढ़ने हैं। तो देखिए भोमिया जी गाँव में भूमि रक्षक देवता के रूप में प्रसिद्ध हैं भोमिया जी, और सीमाओं के रक्षक के रूप में भी जाने जाते हैं। कौन? भोमिया जी। भूरिया बाबा जिन्हें गौतमेश्वर भी कहते हैं, तो ये मीणा जाति के लोक देवता हैं भूरिया बाबा। गौतमेश्वर महादेव का प्रसिद्ध मंदिर जो है वह प्रतापगढ़ सिरोही में स्थित जो पोशलिया गाँव है वहाँ पर है, और इनका भूरिया बाबा का जो मुख्य स्थल है वह कहाँ है? डूंगरपुर में। ठीक है, याद रखना है मीणा जाति के लोक देवता भूरिया बाबा हैं और इनका जो मुख्य स्थल है वह है डूंगरपुर में।
गौतम बाबा के नाम से इन्हें हम डूंग जी और जवाहर जी। डूंग जी और जवाहर जी चाचा भतीजे थे। सीकर के बाठोट बाटोदा गाँव में रहने वाले डूंग जी और जवाहर जी धनी लोगों का धन लूट कर गरीबों में बांटते थे। तो भारतीय स्वतंत्रता के लिए भी इन्होंने काफी संघर्ष किया था। ये दोनों चाचा भतीजे थे और इनका काम क्या था, धनी लोगों को लूट लेते थे और गरीबों में बांट देते थे। तो अंग्रेजों ने डूंग जी को आगरा जेल में बंद किया था। इंपॉर्टेंट लाइन है जो कि आपको याद रखनी है। इनके भतीजे ने, जवाहर सिंह ने करुणा मीणा और लोटिया जाट के सहयोग से डूंग जी को आगरा जेल से आजाद करवाया था। ठीक है, यहाँ पर वही इंपॉर्टेंट लाइन मैंने लिख दी है जो कि आपके एग्जाम में आ सकती है कि अंग्रेजों ने डूंग जी को किस जेल में बंद किया था, आगरा जिले में बंद किया था। और वहीं पर इनके जो भतीजे थे जवाहर सिंह, इन्होंने करुणा मीणा और लोटिया जाट इनकी सहायता से इनको आजाद करवाया था। वीर फतेह जी, इनका जन्म साधु गाँव जालोर में हुआ था भाद्रपद शुक्ल नवमी को। ठीक है, इसके अलावा जो है इन्हें शस्त्र विद्या का ज्ञान था, ये भी आप याद रखिएगा। वीर बिग्गा जी जाखड़ समाज के कुल देवता थे। डीडी गाँव बीकानेर में जाट परिवार में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता राव मोहन, इनकी माता का नाम सुल्तानी था और बिग्गा गाँव में इनका मंदिर है जो कि 14 अक्टूबर को यहाँ मेला लगता है। और वीर बिग्गा जी जो हैं ये भी गायों की रक्षा करते हुए शहीद हुए थे। अभी तक देखिए इनके बारे में एक भी क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में नहीं पूछा गया है। बाबा हरि राम जी, छोरडा नागौर में इनका मंदिर है बाबा हरि राम का। इनके पिता का नाम राम नारायण और इनकी माता का नाम था चंदड़ी देवी। सांप की बाबी की पूजा की जाती है। इनके गुरु का नाम था भूरा और सांप का जब काट लेता है तो उस सर्पदंश का इलाज बाबा हरिराम जी करते थे। ठीक है, तो यहाँ तक आपके सभी लोक देवता जो हैं वो कंप्लीट होते हैं। आप लोग बार-बार रिवाइज करिएगा। पंचपीर जो हैं उनके बारे में डिटेल में आप याद रखिएगा। तेजा जी, देव नारायण जी, इनके बारे में भी बहुत अच्छे से आपको समझना है और हर बात जो है वो याद रखनी है जो कि मैंने आपको बताई है, जो यहाँ नोट्स में लिखी हुई है। ठीक है, और इनके अलावा जो भी हमने लोक देवता पढ़े हैं उनके बारे में अभी एक भी क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में नहीं आया है, लेकिन एग्जामिनर का मूड यदि करेगा तो यहाँ से भी क्वेश्चन वो उठाकर दे सकते हैं। तो आपको ये सब याद रखना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.